नमस्कार जी, मैं डॉक्टर अर्म गुपता, डारेक्टर, जेके कॉलेज ऑफ साइंस और निस्स टेकनोलोजी भरतपुर, केरियर कंसल्टेंट, आज आपके सामने B.A.D. STC, जो हर्याना से होती है, उसकी विश्तित जनकारी आपके सामने देने जा रहा हूँ, इस समय आपन होने के कारण, दो साल का कोर्स, तीन साल में कम्टिट होता है, नममबर दिसंबर का सतर चलता है, इसके वज़े से वो जो लास्ट यर होता है, वो आउस बच्चे का खराव हो जाता है, खराव दियरस आपया होता है, जबकि हरयाने के अंदर टाइम पे चाल रहूँ जता है इसके वज़े से स्टुडेंट को पुरा एक साल का वेयाइफिट मिल जाता है। दूसरा benefit मिलता है कि हर्याणा के अंदर counselling के through admission जो होता है वो percentage based पे होता है एंड्रेस exam नहीं होता है इसकी वाज़े से easily student का selection पी हो जाता है और उसको जो facilities वहां से मिल पाती है वो राजस्तान में नहीं मिल पाती है तीसरा जो सबसे बड़ा benefit मिल रहा है विध्यारति को मिलत तो number one पर पर अपनकी जो बीर के लिए हो हर्याणा को शेत हर्यारति है तो student के लिए हर तरह से benefit को शेतरी आप पैसा भी लगवग लगवग वराबर ही खर्च होता है ज्यादा नहीं होता है जो facilities वह देते हैं उस facility को देखते हुए students का पैसा भी कम खर्च होता है अब आते म माने तागी तो राजस्तान का student यदि हरियाना से B.A.R. करता है S.T.C. करता है तो वो उतना ही valid है जितना राजस्तान से करना है, यूपी से करना है हरियाना से करना है कहीं से भी करेंगे उसका मूल लिवास जहांगा होता है जब government में जगे निकलती है तो उस मूल निवास के पटिपन करता है कि आपका मूल निवास राजस्तान का होगा तो आप राजस्तान के कहलाएंगे आप हर्याना के कहलाएंगे आपको 95% कोटा जो मिलेगा वही मिलेगा जो government में दे रखा होगा यानि कि अगर Rajaasthana का मूल निवासी है और हर्याना से करता है या फिर UP से करता है खाहिन से भी करता है तो उसको इतनी ही तबज्ज्धु मिलें कि जितनी सबज्ज्द राजश्थान वाले बच्चे को मिलती हैं यानि सेलेक्षिन में किसी भी तरिके का कोई लोचा नहीं होता. अगर आप देखेंगे बहरतपुर और अलवार आसपास में कितनी भी जगे हैं, मुहप्प अगर आप देखेंगे, तो हर्याना से किये हुए, जम्मू से किये हुए, टीचर्स आपको हर स्कूल में मिल जाएगे. ऐसा कोई भी स्कूल आपको नहीं मिटेगा दूडने से, इसके हर्याना या या यूपी से किये हुए, आपको टीचर्स नाम मिटें. राजस्ताम की मूनलिवासी होते हैं और हर्याना और यूपी से अपना कोई भी डिप्लोमा किया हुआ होता है अब भी National Council of Teacher Education All India Business पे Common Entrance एक्जाम करने जा रही है उसके बाद तो वैसे भी आपका हर्याना यूपी राजस्ताम यह सब कुछ अटमेटिकली खतम हो जाएगा जिस बच्चे का जहां सेलेक्शन हो जाएगा